Welcome back students. Today we are taking a very important topic which is nitrogen cycle and we are going to explain it in a very easy manner ताकि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। आज हम बहुत ईजिली इसको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है? सो लेट्स बिगिन। तो Nitrogen Cycle को स्टार्ट करने से पहले हम बात करते हैं कि नाइट्रोजन की इंपॉर्टेंस क्या है, why nitrogen is so important. Nitrogen इतना इम्पोर्टेंट इसलिए क्योंकि किसी भी प्लांट को प्रॉपर ग्रोथ करने के लिए नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है। आपने देखे होंगे कई तरीके की फर्टिलाइजर्स पे लिखा होता है एन पी के। एन पी के में जो एन का मीनिंग है वो है नाइट्रोजन, ठीक है? यानी कि फर्टिलाइजर्स इस्तेमाल करते हैं हम उन प्लांट्स के लिए, उन फील्ड्स के लिए जहाँ पर नाइट्रोजन की क्वांटिटी कम होती है, ठीक है? तो प्लांट्स को नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है जिससे वो अपनी ग्रोथ को अच्छा करते हैं और उस प्लांट को जब हम खाते हैं, जब एनिमल्स खाते हैं, तो उस नाइट्रोजन से प्रोटीन बनाते हैं, ठीक है? तो इतना हमें समझ आ गया ना कि नाइट्रोजन की इंपॉर्टेंस क्या है, इस साइकिल को हम पढ़ क्यों रहे हैं, ठीक है? दूसरी चीज़ हमें ये भी पता है कि एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन डायरेक्टली प्रेजेंट है एन टू की फॉर्म में, है ना? और नाइट्रोजन की क्वांटिटी भी 78% है। तो Nitrogen Cycle की ज़रूरत क्यों पड़ गई? सिंपली जैसे कार्बन डाइऑक्साइड को प्लांट एयर से इनटेक करता है वैसे ही नाइट्रोजन को भी इनटेक कर लेना चाहिए, but that is not possible in case of nitrogen. ऐसा नहीं होता है। रीज़न क्या है कि प्लांट्स को नाइट्रोजन किसी एक पर्टिकुलर फॉर्म में ही अवेलेबल होगी तभी वो उसको इनटेक कर पाएगा, और वो फॉर्म है आपका नाइट्रेट्स। तो इस Nitrogen Cycle का मेन जो मोटिव है वो ये है कि हम नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स फॉर्म में कन्वर्ट कर सकें, जिससे कि क्या हो, प्लांट उसे ईजिली इनटेक कर सके, ठीक है? So let's begin the cycle. सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है वो इस अर्थ तक आती कैसे। सबसे पहला मेथड है आपका लाइटनिंग। आपने देखा होगा जैसे ही बारिश होती है आपने देखा होगा लाइटनिंग्स, है ना? तो लाइटनिंग्स जब होती है तो क्या होता है कि जो नाइट्रोजन एन टू की फॉर्म में होता है वो टूट जाता है और नाइट्रोजन के एटम्स में कन्वर्ट हो जाता है। फिर लाइटनिंग के साथ साथ बारिश भी होती है तो ये वाटर के साथ रिएक्ट करता है और जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है उसके साथ रिएक्ट करता है और क्या बना देता है, अमोनिया। दैट मीन्स अब जो सॉइल के अंदर प्रेजेंट होगा that would be ammonia. Ammonia का फॉर्मूला क्या होता है, एन एच फोर, ठीक है। लाइटनिंग हुई, उससे ये सारे मॉलिक्यूल्स आपस में कंबाइन हुए और क्या बना दिया, अमोनिया, ठीक है। तो ये पहला मेथड था लाइटनिंग, जिसके थ्रू नाइट्रोजन फिक्सेशन हुआ, ठीक। दूसरा मेथड कैसे हो सकता है कि हमारा जो नाइट्रोजन है वो अमोनिया के फॉर्म में अर्थ तक आए। दूसरा है आपकी लेग्यूमिनस प्लांट में जो राइजोबियम बैक्टीरिया होता है। आपने देखा होगा या पढ़ा होगा इन केस कि प्लांट्स होते हैं कुछ, जैसे कि पल्सेस, जो आपकी दालें होती हैं उनकी रूट में राइजोबियम रहता है, जिसे हम लोग बोलते हैं रूट नोड्यूल्स में, ठीक है। ये बैक्टीरिया क्या करता है, ये डायरेक्टली एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट करता है, यानी फिक्स करता है। That means हमने दो मेथड्स देख लिए नाइट्रोजन फिक्सेशन के, पहला था लाइटनिंग, दूसरा था थ्रू बैक्टीरिया। जो बैक्टीरिया कहाँ पर रह रहा था, पल्सेस की रूट में, और पल्सेस को हम लोग बोलते हैं लेग्यूमिनस प्लांट, ठीक है। I hope it is clear to you. Now the next step is that after ammonia, ammonia भी बन गया, बट हमें पता है कि प्लांट को तो नाइट्रेट्स चाहिए, दे नीड नाइट्रेट्स, अमोनिया थोड़ा नहीं चाहिए उनको। तो अब जो प्रोसेस होगा वो होगा नाइट्रीफिकेशन, यानी इस अमोनिया को हम नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये कन्वर्ट होगा आपका नाइट्राइट्स में। सबसे पहले जो कन्वर्जन होगा अमोनिया का वो होगा नाइट्राइट्स में, ठीक है। फिर वो नाइट्राइट्स फर्दर नाइट्रेट्स में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब इस नाइट्रेट को प्लांट इनटेक कर लेगा, ठीक है। यानी प्लांट की अब जो हमारी स्टेट है नाइट्रा नाइट्रोजन की, which is nitrates, ये बिल्कुल परफेक्ट स्टेज है जब प्लांट इसको ईजिली अपने रूट्स के थ्रू एब्जॉर्ब कर सकता है, ठीक है। तो अब एक चीज़ सोचने वाली है कि कॉन्टीन्यूसली अगर हम नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, तो एटमॉस्फेयर में तो नाइट्रोजन कम हो जानी चाहिए, है ना, बट बैलेंस भी बना हुआ है। तो इसका एक स्टेप आगे जब हम बढ़ेंगे तब हमें इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, which is कि जब प्लांट्स इसको इनटेक कर लेता है, एनिमल्स उस प्लांट को इनटेक कर लेते हैं, तो ये नाइट्रोजन इनकी बॉडी में चली जाती है। अब जब इन एनिमल्स की डेथ हो जाएगी तो डेथ के बाद तो जो प्रोसेस स्टार्ट होती है वो है डिकेइंग, मीन्स सड़ना। तो इन प्लांट्स का और इन एनिमल्स का क्या होता है, डिकेइंग स्टार्ट होता है। और जैसे ही डिकेइंग स्टार्ट होता है इनकी बॉडी का जो भी प्रोटीन था वो फिर से सॉइल के अंदर आ जाता है। अब सॉइल के अंदर आने के बाद वो फिर उसी फॉर्म में आता है, एन एच फोर की फॉर्म में, ठीक है, that is ammonia की फॉर्म में। तो अब कुछ बैक्टीरियाज ऐसे होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरियाज, जो क्या करते हैं, इस अमोनिया को डायरेक्ट नाइट्रोजन की फॉर्म में कन्वर्ट करके एटमॉस्फेयर में छोड़ देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके की बैक्टीरियाज को हम लोग बोलेंगे डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। और ये पूरा प्रोसेस ऐसा होता है जिसके थ्रू नाइट्रोजन का बैलेंस भी मेंटेन रहता है और प्लांट्स को जो नाइट्रोजन की नीड है वो भी पूरी बनी रहती है। तो एक बार हम लोग फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि हमने क्या पढ़ा। सबसे पहले हमने देखा कि ये जो नाइट्रोजन थी जो एटमॉस्फेयर में एन टू की फॉर्म में एग्जिस्ट कर रही थी, जैसे ही लाइटनिंग हुई, जैसे ही थंडरिंग हुई, ये इस नाइट्रोजन ने अपने आप को एन एच फोर में कन्वर्ट कर लिया ऑक्सीजन और वाटर के साथ रिएक्ट करके।
इस प्रोसेस को हमने कहा नाइट्रोजन फिक्सेशन। दूसरा मेथड नाइट्रोजन फिक्सेशन का मैंने आपको बताया था कि लेग्यूमिनस प्लांट की रूट में एक राइजोबियम नाम का क्या होता है, बैक्टीरिया, जो कि फिक्स करता है नाइट्रोजन को। किस फॉर्म में फिक्स किया था हमने, N H four, that is ammonia. फिर इस अमोनिया का नाइट्रिफिकेशन कराया हमने, इसे नाइट्राइट में कन्वर्ट किया, फिर नाइट्रेट में कन्वर्ट किया, फिर इसे प्लांट ने इंटेक किया। फिर जब प्लांट की डेथ हो गई, फिर क्या हुआ, उसकी डिकेइंग स्टार्ट हुई। डिकेइंग के बाद फिर से वो प्रोटीन अर्थ में आ गई। अर्थ में आने के बाद डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया ने उस अमोनिया को फिर से नाइट्रोजन में कन्वर्ट करके नेचर में सेंड कर दिया। So it was all about the nitrogen cycle. I hope it is clear to all of you. If you like this video, please don't forget to subscribe, like and share. Thank you.